हेलो फ्रेंड्स, मैं दानियाल स्वागत करता हूं आपका kidocoder में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Remote Login Protocols और उसके एग्जाम्पल जो होते हैं, जैसे Telnet प्रोटोकॉल क्या होता है, Secure Shell प्रोटोकॉल क्या होता है, इन सारे चीज़ के बारे में आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि Remote Login Protocol होता क्या है। Remote Login Protocols are the protocols that was designed to access remote computers over the network. Remote Login Protocols एक ऐसा प्रोटोकॉल है जिसको डिजाइन किया गया रिमोट कंप्यूटर को एक्सेस करने के लिए किसी नेटवर्क पे। यह आपको एग्जांपल है, जैसे Telnet है हमारा, Secure Shell है, ये सब हमारे क्या है, Remote Login Protocol है। ये आपका देखिए यहाँ पे टर्मिनल है, यह हमारा लोकल कंप्यूटर है और इस नेटवर्क के माध्यम से हम रिमोट कंप्यूटर को क्या कर रहे हैं, एक्सेस कर पा रहे हैं। तो ये फैसिलिटी जो प्रोवाइड करता है प्रोटोकॉल, उसी प्रोटोकॉल को हम क्या बोलते हैं, Remote Login Protocol बोलते हैं। उसमें हमको दो प्रोटोकॉल पढ़ना है, एक पढ़ना है हमको Telnet और दूसरा पढ़ना है हमको SSH, Secure Shell Protocol। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि Telnet होता क्या है। Telnet का फुल फॉर्म होता है terminal network. Telnet is a remote login protocol. ये हमारा क्या है, Remote Login Protocol है to access remote computers over a network. Telnet हमारा क्या है, एक Remote Login Protocol है जिसका यूज हम करते हैं रिमोट कंप्यूटर को एक्सेस करने के लिए किसी नेटवर्क पे। The data transmitted is not encrypted. Telnet में क्या है, जो डेटा ट्रांसफर होता है वो इनक्रिप्टेड नहीं है। इनक्रिप्टेड नहीं है का मतलब क्या है कि अगर आपका डेटा लीक होता है तो वो डेटा सेफ नहीं है। समझ गए बात? अगर आपका डेटा लीक होता है तो वो सेफ नहीं है। किस केस में? Telnet के केस में। आगे चलते हैं। It works on application layer of OSI model. ये किस पे काम करता है? OSI model के एप्लीकेशन लेयर पे काम करता है। मैंने ऑलरेडी आपको OSI model पढ़ा दिया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से उसको पढ़ लीजिएगा। आगे चलते हैं हम लोग। SS का क्या मतलब होता है? Secure Shell Protocol. यह भी हमारा क्या है, एक Remote Login Protocol है, लेकिन ये क्या है, सिक्योर है। Telnet भी हमारा Remote Login Protocol है, लेकिन Telnet क्या है, सिक्योर नहीं है। लेकिन हमारा Secure Shell क्या है, सिक्योर प्रोटोकॉल है, जिसका इस्तेमाल हम क्या करते हैं, रिमोट कंप्यूटर को एक्सेस करने के लिए करते हैं।
आगे चलते हैं, the data transmitted is encrypted. इसमें क्या है, हमारा जो डेटा ट्रांसफर हो रहा है वो इनक्रिप्टेड है, मतलब अगर आपका डेटा लीक होता है तो वो हमारा सेफ रहेगा क्योंकि वो इनक्रिप्टेड है, वो हमारा इधर उधर से कोई उसको चोरी नहीं कर पाएगा। आगे चलते हैं हम लोग, it works on application layer of OSI model. ये भी हमारा किस पे काम करता है, ओएसआई मॉडल के एप्लीकेशन लेयर पे ही काम करता है। तो मैंने आपको Remote Login Protocols और उसके टाइप्स बता दिए। I hope आपको समझ आया होगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.